रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समंदर भी आएगा। थक कर न बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, थक कर न बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। नमस्कार दोस्तों, MK sir inspiration के एक और बेहतर वीडियो में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। आप सभी के कमेंट आ रहे थे कि सर डीएनए की स्ट्रक्चर पर एक वीडियो बनाइए, क्योंकि आपने डीएनए और आरएनए में अंतर और आरएनए पर वीडियो बनाया। तो don't worry मेरे दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम उसी टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं। आप चाहे क्लास 10th में हो या क्लास 12th या अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या फिर नीट के स्टूडेंट हो, तो आपके लिए ये काफ़ी हेल्पफुल टॉपिक रहने वाला है। चलिए आज यहाँ पर हम देख लेते हैं कि DNA की संरचना। ध्यान देना दोस्तों, इसमें जो क्वेश्चन होता है वो दो टाइप का क्वेश्चन होता है। एक तो कहता है कि वाटसन तथा क्रिक का द्विकुंडली मॉडल बताइए, और एक कहेगा कि DNA की संरचना का वर्णन करना है। तो वाटसन और क्रिक ने जो ये सिद्धांत दिया, पूरा का पूरा आपको यही चीज लिखना है जो आज हम यहाँ से मेंशन करने वाले हैं। बट उसमें आपको थोड़ा ये ऐड करना है कि डीएनए की द्विकुंडलित संरचना मॉडल दिया था वो वाटसन और क्रिक ने दिया था दोस्तों सन 1953 ईस्वी में। कब दिया था किसने? वाटसन और क्रिक ने, वाटसन और क्रिक नामक वैज्ञानिक ने दिया था, ठीक ना। और इसके लिए दोस्तों आपको बता दूं कि वाटसन और क्रिक को सन 1962 ईस्वी में नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था, ठीक है ना। नोबेल पुरस्कार दिया गया था किसके लिए? डीएनए की द्विकुंडलित संरचना का जो परमाणु मॉडल दिया था उसके लिए इन्हें सन 1962 ईस्वी में नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया था, ठीक है ना। अब देखिए यहां से हम देख लेते हैं पहले फिगर में। फिगर में क्या है दोस्तों, दिख रहा है कि इसमें दो धागे नुमा संरचना है, ठीक है ना, दो धागे नुमा संरचना है। इन्हें क्या कहा जाता है? तो इन्हें कहा जाता है दोस्तों पॉलीन्यूक्लियोटाइड। क्या कहा जाता है? पॉलीन्यूक्लियोटाइड, पॉलीन्यूक्लियोटाइड। एक एक चीज को अच्छे से देखते चलना, और मेरा आपसे ये वादा है कि अगर आज की इस वीडियो को आपने पूरा एंड तक वॉच कर लिया तो इसके अलावा आपको किसी और वीडियो की देखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि हम बहुत ही सरल शब्दों में आज आपके दिमाग में पूरा कॉन्सेप्ट घुसेड़ने वाले हैं, ठीक है ना। चलिए यहाँ से हमने क्या बताया कि जो दो धागे नुमा संरचना होती है उन्हें क्या कहा जाता है? पॉलीन्यूक्लियोटाइड। और इसी से डीएनए अणु का निर्माण होता है। और इसके बीच में दोस्तों ये जो ATGC T दिखाई पड़ रहा है, इसे कहते हैं नाइट्रोजन क्षार। क्या कहते हैं? ये होते हैं नाइट्रोजन बेस, ठीक है ना। ये जो होते हैं दोस्तों इसे कहते हैं नाइट्रोजन क्षार, नाइट्रोजन क्षार होते हैं, ठीक है ना। और इसमें जो P+S इस धागे में दिखाई पड़ रहा है ये क्या है दोस्तों, तो इसे कहा जाता है, एक तो है फास्फेट ग्रुप, P यानी फास्फेट ग्रुप, और दूसरा जो S है वो क्या है, शर्करा, ठीक है ना, डीऑक्सीराइबोज शर्करा। ये रहा यहां से इसका क्या है, नामांकन, ठीक ना। अब ध्यान देना दोस्तों, इसमें जो संरचना में आपको लिखना क्या है, तो चलिए इधर देखते हैं क्या है कि प्रत्येक डीएनए अणु तीन घटक से मिलकर बना होता है। अब तीन घटक कौन कौन से होते हैं? पहला घटक क्या होता है, डीऑक्सीराइबोज शर्करा, जो आपको यहां पर दिखाई पड़ रही है, अभी हमने लिखा ना डीऑक्सीराइबोज शर्करा। दूसरा फास्फेट ग्रुप, ठीक है ना, फास्फेट ग्रुप, और तीसरा जो होता है नाइट्रोजन क्षार। यानी इन्हीं तीन घटक से डीएनए अणु का निर्माण होता है। अब बात करें दोस्तों, जो नाइट्रोजन क्षार होते हैं वो चार नाइट्रोजन क्षार प्यूरीन और पिरिमिडीन में विभक्त होते हैं, और ये चार नाइट्रोजन क्षार होते हैं जिनके जो नाम है एडेनिन, क्या है दोस्तों, एडेनिन, ठीक है, ग्वानिन और साइटोसिन, और एक होता है थाइमिन, ठीक। लेकिन ध्यान देना, ये जो थाइमिन होता है दोस्तों, आरएनए में इसी थाइमिन के स्थान पर यूरेसिल क्षार होता है। इतना आपको रिमेंबर करना है, ठीक है ना। क्या होता है, आरएनए में यूरेसिल क्षार पाया जाता है, किसके स्थान पर, थाइमिन के स्थान पर। चलिए अब आगे देखते हैं जो इसकी संरचना है दोस्तों, इसमें लिखना क्या है, तो ध्यानपूर्वक समझना कि डीएनए का जो प्रत्येक अणु होता है दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला का बना होता है। अभी आपने देखा ना, इसमें दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला का ये बना होता है, यानी दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला का ये बना होता है। और इनका जो क्या होता है, डायमीटर होता है, यानी व्यास होता है दोस्तों, वो कितना होता है, लगभग 20 एंगस्ट्राम होता है। मीटर में कन्वर्ट करना चाहेंगे तो हम लिख सकते हैं 20 गुणे 10 की घात -10 ये मीटर, क्योंकि एक एंगस्ट्राम में 10 के घात -10 मीटर होता है। तो इनके बीच का जो व्यास होता है यानी दूरी होती है वो कितना, लगभग 20 एंगस्ट्राम होता है, ठीक ना। इतना क्लियर हो गया। चलिए अगला देखना है दोस्तों, अगला इसमें क्या करना है कि प्रत्येक पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला, यानी क्या होता है, प्रत्येक पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला में फास्फेट तथा शर्करा ग्रुप क्या होते हैं, एकांतर क्रम में जुड़े होते हैं। अभी आपने देखा ना, इसमें जो क्या है P plus S, P plus S जो जुड़े हैं वो क्या है, फास्फेट ग्रुप और क्या है, शर्करा। तो अगला यहां से, और ध्यान देना, फास्फेट समूह एक तरफ की शर्करा से 5 डैश कार्बन और दूसरे तरफ के 3 डैश कार्बन से जुड़ा होता है, जैसा कि आपको फिगर में दिखाई पड़ रहा है, ठीक है ना। और अगली इसमें जो बात होती है दोस्तों वो क्या है कि इसमें दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला नाइट्रोजन क्षार द्वारा जुड़े होते हैं, जैसा कि आपको बीच में दिखाई पड़ रहे हैं। 4 नाइट्रोजन क्षार हैं, वो क्या होते हैं, नाइट्रोजन क्षार द्वारा जुड़े होते हैं, जिसमें एडेनिन थायमीन के साथ हाइड्रोजन के डबल बॉन्ड से जुड़ा होता है, और ये क्या होता है, ट्रिपल बॉन्ड द्वारा जुड़ा होता है। यानी एडेनिन क्या होता है, थायमीन के साथ हाइड्रोजन के डबल बॉन्ड से यानी द्विबंध से जुड़ा होता है, और ग्वानिन जो क्षार होता है दोस्तों वो साइटोसिन के त्रिबॉन्ड यानी यहाँ से त्रिबंध द्वारा जुड़ा होता है। तो वही चीज हमने लिखा है ना, क्या है कि दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला नाइट्रोजन क्षार द्वारा जुड़े होते हैं, जिसमें एडेनिन थायमीन से हाइड्रोजन के द्विबंध तथा जो ग्वानिन होता है साइटोसिन से हाइड्रोजन के त्रिबंध से जुड़ा होता है, ठीक ना। इतनी क्लियर होगी चीजें। चलिए आगे यहाँ पर क्या लिखना है आपको, लिखना है कि डीएनए अणु में 10 नाइट्रोजन क्षार के जो बीच की दूरी होती है दोस्तों वो कितनी होती है, वो होती है 34 एंगस्ट्राम, यानी 34 एंगस्ट्राम क्या होती है, 10 नाइट्रोजन क्षार के बीच की दूरी होती है। आप यहां से काउंट करेंगे तो 10 नाइट्रोजन क्षार के बीच की ये दूरी हो जाती है। और इस प्रकार हम कह सकते हैं, ध्यान देना ये सारी चीजें दोस्तों किसमें पूछा जाता है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाएगा। पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला का व्यास कितना होता है, दोनों के बीच की दूरी, तो लगभग 20 एंगस्ट्राम, ठीक है ना। या पॉलीन्यूक्लियोटाइड में कौन कौन से घटक होते हैं, तो फास्फेट प्लस शर्करा ग्रुप उपस्थित होते हैं। नाइट्रोजन क्षार की संख्या कितनी होती है, 4 होती है। या फिर पूछ लेगा डीएनए में कौन सा नाइट्रोजन क्षार होता है, ठीक है ना, मैंने कौन सा भिन्न क्षार होता है, तो थायमिन। क्योंकि आरएनए में दोस्तों एडेनिन ग्वानिन साइटोसिन उसमें भी सेम रहेगा, आरएनए में इसी थायमिन के स्थान पे यूरेसिल क्षार हो जाता है। और ये पूछ लेगा कि दो नाइट्रोजन क्षार के बीच की जो दूरी कितनी होगी, तो वो हो जाएगा 3.4 एंगस्ट्राम। तो यहां पर वही लिखा है कि डीएनए अणु में 10 नाइट्रोजन क्षार के बीच की दूरी लगभग 34 एंगस्ट्राम होती है। तो इस तरह से दोस्तों आप बहुत ही सिंपल वे में डीएनए के स्ट्रक्चर को समझ सकते हैं, ठीक है ना। I hope कि चीज़ें क्लियर हो गई होगी और आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे शानदार टॉपिक के साथ।